Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. DSSSB से new recruitment notification release हुआ है 2022 का एंड जो भर्ती की जाएगी वो अलग अलग departments में भर्ती रहेगी। Jal board, transport corporation and महिला एवं बाल विकास WCD। सो ये अलग अलग departments हैं जिसमें भर्ती की जानी है और जो पोस्ट रहेंगी वो group B and group C की पोस्ट रहेंगी। All india job है, ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, male and female both are eligible. Application fees hundred rupees रहेगी जो कि general candidate and OBC male candidate के लिए रहेगी। इसके अलावा जो भी S C S T category से बिलोंग करते हैं या पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, फीमेल कैंडिडेट हैं, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करती हूँ और अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपको एप्लीकेशन फ़ीस पे नहीं करनी होगी, फीस माफ़ रहेगी। सो, अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं, ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। एप्लीकेशन अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, 20 अप्रैल 2022 से इसके online application start हो जाएंगे। ओके, last date क्या रहेगी हम आगे वीडियो में डिस्कस करते हैं। link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जो notification है इसका link. सो आप अप्लाई करने से पहले एक बार डिटेल notification चेक जरूर कर लीजिएगा। चलिए हम notification देख लेते हैं। सो, यहाँ पर आप ये notification देख रहे हैं, 11 अप्रैल 2022 को पब्लिश किया गया है। Online only online application will be accepted. So only आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, अदर किसी मोड से अप्लाई नहीं करेंगे। ओपनिंग डेट है 20 अप्रैल 2022 और इसकी last date रहेगी अप्लाई करने की 9 मई 2022। 20 अप्रैल से 9 मई तक आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। एंड यहाँ पर दी गई है government of NCT of Delhi के अंडर में ये जो departments आएंगे उसमें ये भर्ती रहेगी। departments आप देख रहे हैं। पोस्ट देखेंगे, assistant archivist grade one, manager civil, shift incharge, manager, manager traffic, protection officer, deputy manager traffic and इसमें pump driver, fitter electrical second class, electrical driver and manager IT, fitter supervisor, manager, so bacteriologist. अब यहाँ पर departments भी आप देख रहे हैं किस डिपार्टमेंट में कौन सी वैकेंसी निकली है, कैटेगरीज वाइज भी वैकेंसीज बताई गई हैं और ग्रेड पे आप देख रहे हैं पोस्ट के अकॉर्डिंगली 2000 से लेकर के 4800 तक ग्रेड पे रखा गया है। group b और ग्रुप सी की ये पोस्ट है। कैटेगरीज वाइज आप देख लीजिएगा, जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो उस कैटेगरी में आपको वैकेंसी कितनी है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। डेट आप देख रहे हैं, last date हमने क्लियर कर लिया। अब यहाँ पर देखेंगे जो पोस्ट रहेगी असिस्टेंट आर्चिविस्ट ग्रेड फर्स्ट के लिए, इसमें जो टोटल पोस्ट है वो सिक्स हैं, कैटेगरीज वाइज ये है और इसमें डिप्लोमा मांगा गया है। ओके, 18 से 30 साल एज लिमिट रखी गई है। ज़्यादातर जो पोस्ट है सभी में मिनिमम एज 18 है और maximum post wise different different है। नेक्स्ट जो पोस्ट है वो मैनेजर सिविल की है, ये दिल्ली ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन में रहेगी। एक पोस्ट है, अनरिजर्व्ड रखी गई है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में आपने डिग्री किया है सिविल इंजीनियरिंग में तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी इसमें एक्सपीरियंस भी रिक्वायर्ड नहीं है। 18 से 35 साल एज लिमिट है।
नेक्स्ट है शिफ्ट इंचार्ज के लिए, इसमें आठ टोटल वैकेंसी है और इसमें टेंथ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। साथ में आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए इन इलेक्ट्रिकल में, या आपने आईटीआई किया हुआ हो रिलेटेड ट्रेड से तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें एक्सपीरियंस तीन साल का एसेंशियल रखा गया है। अठारह से बत्तीस साल एज लिमिट रहेगी। नेक्स्ट है मैनेजर मैकेनिकल के लिए, इसमें मैकेनिकल में आपने डिग्री ली हुई हो तो अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जो पोस्ट रहेगी प्रोटेक्शन ऑफिसर के लिए वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट में, इसमें तेईस ट्वेंटी थ्री पोस्ट है इसके लिए और इसमें पोस्ट ग्रेजुएशन मांगा गया है सोशल वर्क सोशियोलॉजी में। एंड इसमें क्वाली जो एक्सपीरियंस है थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस भी रिक्वायर्ड रखा गया, अठारह से तीस साल एज लिमिट रहेगी। डिप्टी मैनेजर के लिए आपने किसी भी डिसिप्लिन में अपना डिग्री ली हुई है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी थ्री है, कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, अठारह से पैंतीस साल एज लिमिट रहेगी। इसके अलावा pump driver, fitter electrical second class and electric driver second class, moto motorman, electric मिस्त्री, इनके लिए जो वैकेंसी है वो टेंथ पास कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। साथ में आपके पास आईटीआई हो या आपने रिलेटेड जो भी ट्रेड है इलेक्ट्रिकल है उसमें आपने सर्टिफिकेट लिया हो, इसमें कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। अठारह से सत्ताईस साल एज लिमिट है। ये जो एज है ये जनरल कैंडिडेट के लिए है, अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करेंगे तो आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा। फिटर सुपरवाइजर के लिए इसमें आपने डिग्री साइंस से की हुई है तो अप्लाई कर सकते हैं, दो साल का एक्सपीरियंस। सो कुछ पोस्ट है जिसमें एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है और कुछ पोस्ट है जहां पर एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। तो आप देख लीजिएगा आप किसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं। इंडियन सिटीजन इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा वो दिल्ली एनसीआर में ही रहेगा। सिलेक्शन प्रोसीजर, यहाँ एप्लीकेशन फीस आप देख लीजिए, एप्लीकेशन फीस हंड्रेड रुपीज़ है, नॉन रिफंडेबल एप्लीकेशन फीस है। S C, S T, P W D, ex serviceman category and जो फीमेल कैंडिडेट रहेंगे उनके लिए एप्लीकेशन फीस माफ़ रहेगी। इसके अलावा एग्जामिनेशन स्कीम यहाँ पर दी गई है, तो इसमें टीयर फर्स्ट और टीयर सेकंड रहेंगे और साथ में जिस भी पोस्ट के लिए स्किल टेस्ट रिक्वायरमेंट रहेगा वहाँ पर आपको स्किल टेस्ट भी देना होगा। डिटेल में आप यहाँ देख सकते हैं टोटल मार्किंग कितनी रहेगी, नेगेटिव मार्किंग रहेगी या नहीं, यहाँ पर दिया गया है। Negative marking will be applicable and deduction of zero point two five. So यहाँ पर एमसीक्यूज टाइप्स रहेगा और सेकंड जो रहेगा आपका वो डिस्क्रिप्टिव रहेगा। पोस्ट के अकॉर्डिंगली डिफरेंट है, आप एक बार notification में चेक कर लीजिएगा और नेगेटिव मार्किंग भी आपकी रहेगी। जो सेंटर रहेगा वो भी आपका दिल्ली एनसीआर ही रहेगा। ऑल इंडिया से अप्लाई जरूर कर सकते हैं। क्वालिफाइंग नेचर, क्वालिफाइंग मार्क्स अगर देखें, जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए फोर्टी परसेंट है, ओबीसी दिल्ली के जो रहेंगे उनके लिए है thirty five percent, S C S T P H candidate के लिए थर्टी परसेंट। सो यहाँ पर ये हमने सारे इंपॉर्टेंट जो भी पॉइंट थे वो डिस्कस कर लिए है। अब अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं तो एक बार डिटेल notification जरूर चेक कीजिएगा। एज रिलैक्सेशन यहाँ पर देख रहे हैं, ये एज रिलैक्सेशन दी गई है कैटेगरीज वाइज। ओके, सो अगर आप अप्लाई करते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर चेक कीजिएगा और वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा। Thank you.